Redmi Note 8 Pro दोस्तों हम इस फोन का बहुत टाइम से वेट कर रहे थे कि कब ये फोन इंडिया में लॉंच किया जाएगा मैं ये फोन काफी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ आज मैं आपको बताऊंगा क्या मुझे इस फोन में अच्छी बाते लगी हैं और क्या इसमें कमिया है 10 मेजर पॉइंट्स की हम बात करेंगे वीडियो गर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना मत बुलिएगा आज हम टार्गेट रखते हैं 10,000 लाइस का जल्दी से पूरा कर दीजिए और साथ में सब्स्ट्राइब भी कर लेना अगर आपने बुझे नहीं किया तो और मुझे कुमेंट्स में बस इतना बताना कि आपको ये फोन प्राइस के हिसाब से कैसा लगा सबसे पहला पॉइंट है हमारा बिल्ड क्वाल्टी दोस्तो ये फोन आता है ग्लास बिल्ड के साथ और आपको मिलता है साइडों में प्लास्टिक का फ्रेम मैं इस फोन को कुछ टाइम से बिना बैक कावर की यूज़ कर रहा हूँ मुझे ये फोन होल्ड करने में काफी अच्छा लगता है ग्रिप इसकी काफी अच्छी बनती है क्योंकि यहाँ पर आपको इस बार बैक साइड पे कर्व भी मिलता है जो कि पहले आपको नहीं मिलता था नोट सेवन प्रो में तो मुझे इसकी बिल क्वालिटी काफी सही लगी है और आपको यहाँ पर बैक साइड पे गुला गलास 5 की प्रोटेक्शन भी मिलती है कमी मुझे लगी है इसका जो इक कैमरा यह काफी ज़्यादा बार की तरफ निकला हुआ है जैसे कि आप यह देख सकते हैं तो अगर आप यह बिना बैक कवर के यूज़ करोगे तो इसका कैमरा प्रोटेक्ट करना बहुत ही मुश्किल है और मुझे एक और अच्छी बात लगी है इसका जो इक गलास है बैक साइड पे यह ज़्यादा फिंगर पिंट मैगनेट नहीं है नहीं तो हमने देखा है जो भी इस तरह के फोन आते हैं गलास बिल वाले वहाँ पर हमी बैक सेट पे फिंगर पिंट बहुत ही जल्दी देखने को मिलते हैं बट यहाँ पर आपको ऐसी दिक्कत नहीं आएगी और यहाँ पर एक और अच्छी बात है आपको यहाँ पर उपर नोडिवेशन लाइट भी दी गई है जोगी हमें वाड़ डोब नोच के साथ बहुत ही कम देखने को मिलती है अगर हम इस फोन के वेट की बात करते हैं तो इस फोन का वेट है 200 ग्राम्स थोड़ा सा आपको यह फोन हाथ में लेकर हैवी लग सकता है हमारा सेकिंड पॉइंट है इस फोन की बैटरी यहाँ पर आपको बैटरी मिलती है 45100 mAh की और साथ आपको मिलता है USB-C type port और आपको मिलता है 18 मोट का fast charger box में आपको यहाँ पर देर दिन के आसपस का बैटरी बैकप एजली मिल जाएगा हमारा थर्ड पॉइंट है इस फोन का डिस्प्ले यहाँ पर आपको 6.53 इंच का IPS LCD पैनल मिलता है अब यहाँ पर दोस्तों एक बात तो यह है कि आपको इस फोन में एमोलेट डिस्प्ले नहीं मिलता यह कमी तो हम पूरी नहीं कर सकते लेकिन अगर हम इसको देखते हैं IPS LCD के हिसाप से तो यह top class का डिस्प्ले है कोई भी आपको इसके डिस्प्ले से शिकायात नहीं होने वाली चाहिए हम बात करते हैं colors के बारे में या हम बात करते हैं viewing angles के बारे में एमोलेट की कमी तो पूरी नहीं हो सकती लेकिन IPS के हिसाप से यह काफी अच्छा है और आपको यहाँ पर front पे गुलगलास 5 की protection भी दी गई है बेजल्स भी आपको यहाँ पर बहुत ही कम देखने को मिल रहे हैं पहले के comparison में और आपको मिलती है यहाँ यहाँ पर water drop notch screen to body ratio है 91.4% और अगर मैं बात करता हूँ touch response के बारे में तो वो भी मुझे इसका जबरदस्ट लगा कोई भी इससे मुझे दिक्कत नहीं आई है हमारा fourth point है performance इस phone में आपको मिलता है Miradakilio G90T processor जो की gaming के लिए बहुत ही जबरदस्त है आपको यहाँ पर PUBG खेलने का experience बहुत ही अच्छा होने वाला है पहले मुझे लगा था कि यहाँ पर आपको heating इशू देखने को मिलेगा जो कि यह थोड़ा warm हो जाता था gaming के time या फिर camera यूज़ करने के time लेकिन अच्छी बात ही है इसकी जो heating है वो बिल्कुल control में रहती है और ही टी एफोन नहीं होता है मानलो आप इसमें आदे गंट गेमिंग करते हो तो आदे गंटे बाद इसका जितना temperature होगा एक गंटे बाद भी उतना ही रहेगा ये मैं कहूंगा इसकी बहुत अच्छी बात है आपको यहाँ पर liquid cooling system भी मिलता है जो कि heating इंट्रोल करने में काफी help करता है यहाँ पर gamers को पूरी दरा से ध्यान में रखकर इस phone को डिजाइन किया गया है शोमी की तरफ से जैसे के आप इस तरह से phone को hold करके gaming करते हैं तो यहाँ पर आपको wifi x antennas मिलते हैं जिससे क्या होगा antenna block नहीं होगे gaming के time पे अलग type की wifi antenna placement आपको यहाँ पर मिलती है बागी इस phone में है UFS 2.1 storage आपको यहाँ पर flagship लेवल का experience होगा speed को लेकर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली बट यहाँ पर मैं कहूंगा RAM management को improvement की जरूरत है वो यहाँ पर मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी है मैंने इसका speed crash किया था Samsung Lexi M30iS के साथ वो आप चेक कर सकते हैं उपर cards में आपको link मिल जाएगा फिट पॉइंट है इस phone का software यह phone आता है Android 9 के साथ और आपको मिलता है यहाँ पर MIUI 10 और जल्दी आपको यहाँ पर MIUI 11 का अपडेट भी मिल जाएगा इस phone में आपको कस्टमाइजेशन के बहुत सरे options देखने को मिल जाएगे कोई भी आपको यहाँ पर कमी नहीं होने वाली है काफी लोग है जिनको MIUI सबसे best लगता है आपको कैसे लगता है यह आप मुझे कमेंट से में बता सकते हैं आपकी च्वाइश क्या है स्टोक अंडोइड या फिर MIUI कमेंट से में बताना मुझे 6 पॉइंट है फिंगर्पिंट स्कैनल और फेस अनलोग यह हम चेक कर लेते हैं तो यह आप देख सकते हैं बहुत ही फास्ट है इसका फिंगर्पिंट स्कैनल टैप करते ही फोन अनलोग हो जाता है अगर हम फेस अनलोग देखते हैं तो वो भी इसका काफी फास्ट है हलकी से आपको लोग स्कीन देखती है और फोन आपका अनलोग हो जाता है और आखे बंद में ये फेस अनलोग काम नहीं करता ये एक बहुत अच्छी बात है सेवन्थ पॉइंट है इस फोन का कैमरा यहाँ पर आपको मिलता है रियर में क्वार्ट कैमरा सेट अप और प्राइमरी कैमरा है इसको मैं क्वार्ट कैमरा इसका मुझे ठीक ठीक लगा उतना अच्छा भी नहीं है उतना बुरा भी यह नहीं है लेकिन जितना इसका ही सेंसर कैपेवल है उतना अच्छा यह परफॉर्म नहीं कर रहा इसको मैं कहूंगा इंप्रूम्मेंट की जुरूरत है मैंने इसके फ्रंट कैमरा से एक वीडियो भी रिकोर्ड की थी उसका लिंक आपको डिस्किप्शन में मिल जाएगा वो भी आप चेक कर सकते हैं जितनी मुझे उमीद थी इसके कैमरा से उतना अच्छा यह परफॉर्म नहीं करता जैसे इसको लेकर कोई अपडेट आएगा मैं आपको इंफॉर्म करूंगा अगर हम वीडियो की बात करते हैं तो इसका रियर कैमरा यूज़ करके आप फोर के दग वीडियो कैप्चर कर पाएंगे और फ्रेंट कैमरा यूज़ करके आप फूर्ल एज़ी दग वीडियो कैप्चर कर सकते हैं एट पॉइंट है इस फोन की कोल क्वाल्टी यहां पर मैंने नेटवर्क को लेकर या फिर कोल क्वाल्टी को लेकर कोई भी शुफेस नहीं किया एरपीस इसका काफी अ दोस्तों मुझे इसका लाउट स्पिकर उतना अच्छा नहीं लगा यहां पर लाउडनेस की बहुत ज़्यादा कमी है तैंथ पॉइंट है कि यह फोन आता है स्प्लैश प्रूफ कोटिंग के साथ अगर आपके फोन पर थोड़ा बहुत पानी गिर जाता है या फिर फोन आ लाउट स्पिकर उतना सोलिड नहीं है जितना की होना चाहिए था तीसरा इसके कैमरा को थोड़ी सी इंप्रूब्मेंट की जुरूरत है हाला कि कैमरा इसका जबरदस्त है थोड़ा सबर इंप्रूब हो जाए तो बात बन जाए शैंसर इसका यह कैपिबल है कोई दिक्कत जाए और कैमरा इसका थोड़ा भार की तरफ निकला हुआ है और यहाँ पर आपको प्लास्टिक का फ्रेम मिलता है अगर यहाँ पर मेटल का फ्रेम होता तो मज़ा आ जाता इसके लावा कोई भी दिक्कत नहीं है बहुत ही जबरदस्त यह फोन है आपको यह फोन कैसे लग पिख लाण चैता आप map क का बहुत है यह जबरे सुलक ड़लदस्टेस कबाईख कोई के लगभी कोई भार कोई चैता इसके लाा भी।